सो गाइस, अगर आप लोग सैमसंग के डिवाइस यूज़ कर रहे और काफ़ी लोग कमेंट कर रहे थे कि अगर आप लोग कोई भी वीडियो देख रहे हैं अपने फ़ोन में तो वो जो वीडियो है वो रुक रुक के चलती है, ठीक है। तो बेसिकली इस टाइप की प्रॉब्लम क्यों आती है, इसका रीज़न क्या है और कैसे आप लोग इसे फिक्स करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। अधिकतर रीजंस क्या होते हैं, सबसे पहले आप लोग अपने फ़ोन में ये चेक कर लीजिए कि आप लोग के फ़ोन का डिस्प्ले का स्पेसिफिकेशन क्या है। एग्जाम्पल के लिए जैसे कि हम अपने फ़ोन के डिस्प्ले पे क्लिक करते हैं, स्क्रीन का रेजोल्यूशन आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, लगभग क्वाड एच डी टू के का डिस्प्ले यहाँ पे हमें देखने को मिलता है, ठीक है। तो हमारा जो फ़ोन है वो फोर के वीडियो को सपोर्ट करता है, हम अपने फ़ोन में फोर के वीडियो बिना दिक्कत के देख सकते हैं। बट अगर आप लोगों के फ़ोन में फोर के वीडियो सपोर्ट नहीं करता होगा तो देखिए वीडियो तो चलना स्टार्ट हो जाएगा, बट वो जो वीडियो रहेगा वो रुक रुक के चलेगा। तो अधिकतर केसेस में इस टाइप की प्रॉब्लम आती है कि आप लोग का फ़ोन कुछ वीडियो को सपोर्ट नहीं करता तो उनमें इस टाइप की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो सबसे पहले आप लोग ये चेक कर लीजिएगा कि आप लोग का फ़ोन फोर के वीडियो सपोर्ट करता है या फिर नहीं करता, ठीक है। और अगर हर एक वीडियो ये आप लोग के फ़ोन में रुक रुक के चलती है, रेजोल्यूशन का कोई भी लफड़ा नहीं है फिर भी, तो सिंपल आप लोग अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करेंगे, देन आप लोगों को जनरल मैनेजमेंट पे क्लिक करना होगा, रीसेट पे क्लिक करना होगा। देन एक बार आप लोग अपने फ़ोन में जो सेटिंग्स होती है उसे रीसेट कर देना है। इसमें होगा क्या बेसिकली कि अगर कोई भी गलत एक्टिविटी हुई होगी तो सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, देन आप लोगों की प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगी। इसमें आप लोगों का कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, आप लोगों को निश्चिंत रहना है। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.